हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आप लोगों ने कल के दिन बढ़िया प्रॉफिट कमाया होगा Fin Nifty के अंदर। अब चलिए देख लेते हैं बुधवार के दिन Fin Nifty के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मंडे के दिन क्या हुआ। मंडे के दिन Fin Nifty gap up opening हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं पूरा का पूरा दिन यहाँ पर क्या रही, साइडवेज के अंदर रही, जो कि यहाँ पर एक ऑप्शन बायर के लिए ऐसा मार्केट बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। यहाँ पर क्या होता है, प्रीमियम डीके के वजह से ज़्यादातर बिगनर यहाँ पर लॉस करते हैं। तो ऐसे मार्केट के अंदर आप लोगों को ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं बुधवार के दिन कैसा कामकाज हो सकती है Fin Nifty के अंदर। तो देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर लाइक करें। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अब चलिए पहले हम चलते हैं वनडे के चार्ट पर और उसके बाद हम देखेंगे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रही है Fin Nifty के अंदर बुधवार के दिन ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं पहले वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो बुधवार के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुल सकती है। तो अगर आप लोगों ने मंडे के दिन सी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। बुधवार के दिन नौ पंद्रह पर मार्केट ओपन होगी, नौ बीस में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए अब हम चलते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है बुधवार के दिन Fin Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर बुधवार के दिन Fin Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है अट्ठारह हजार दो सौ चौवालीस का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाई करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा अट्ठारह हजार दो सौ दस का। और टारगेट की बात करेंगे तो आप लोगों का टारगेट सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी पॉइंट का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर बुधवार के दिन Fin Nifty इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है अट्ठारह हजार दो सौ चौवालीस का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को पुट कब बाई करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,270 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि मंडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये, जो कि लेवल है 18,167 का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर बुधवार के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 18,089 का। अगर इसके नीचे बुधवार के दिन Fin Nifty गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाई करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,130 का। और टारगेट की बात करें तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है पुट साइड के तरफ 70 से लेकर के 80 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर बुधवार के दिन Fin Nifty इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 18,089 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा 18,050 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा 18,167 का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं।
दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर बुधवार के दिन Fin Nifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा 18,244 से लेकर के 18,167 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो इमीडिएट कॉल बाय करना है, ना तो इमीडिएट यहाँ पर पुट बाय करना है। अगर बुधवार के दिन Fin Nifty फ्लैट खुलती है तो आप लोगों को बढ़िया मूवमेंट देखने को मिल सकता है। या तो यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी ये वाला जो लेवल है, जो कि लेवल है 18,244 का, तब आप लोगों को यहाँ पर अप रैली देखने को मिल सकता है, वो भी बढ़िया वाला। या तो फिर ये वाला जो लेवल है ब्रेकडाउन करती है, जो कि लेवल है 18,167 का, तब आप लोगों को यहाँ पर डाउन रैली देखने को मिल सकता है बुधवार के दिन Fin Nifty के अंदर। तो दोस्तों ये वाला जो लेवल है आप लोग अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि बुधवार के दिन अगर Fin Nifty फ्लैट खुलती है तो आप लोगों को तगड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है Fin Nifty के अंदर। तो दोस्तों आशा करता हूं Fin Nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि बुधवार के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।